Good morning my dear student and my dear friends. D pharm first year का सिलेबस है आपका सोशल फार्मेसी। हम लोग टॉपिक कवर कर रहे थे प्रिवेंटिव हेल्थ केयर। इसके पहले दो लेक्चर आपका प्रोड्यूस कर सकता हूँ मैं चंद्रमोहन सिंह के थ्रू लेक्चर को डिस्क्राइब किया जा रहा है, तो जुड़े रहिए सोशल फार्मेसी के थ्रू। आज देखते हैं लेक्चर नंबर थ्री में कौन सा टॉपिक कवर करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक आपका है psychosocial pharmacy, drug of misuse and abuse and psychotropic and narcotic. बस इतना ही टॉपिक कवर करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, तो शॉर्ट वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। Let's start. सबसे पहले हम देखते हैं Psychosocial pharmacy किसे कहते हैं, Psychosocial pharmacy होता क्या है। तो importance of being mentally, emotionally, socially and spiritually sound was lost on the medicine for a long time. जैसे हमें पता है कि हेल्थ क्या होता है, तो mentally, emotionally, socially, spiritually wellbeing fit होना चाहिए। तो जो हेल्थ होता है हमारी बॉडी का या जो इंसान होते हैं, ये सारी जो चीज़ें होती है, sound was lost on the medicine for long time, मतलब कि लॉन्ग टाइम के लिए साउंड जो रिलेशन है मेडिसिन का वो इंटरप्ट हो जाता है। A pill was suppose to solve everything. एक पिल जो है, एक टैबलेट जो है, वो क्या करता है, वो सपोज सॉल्व एवरीथिंग, सब कुछ सॉल्व करता है। नाउ वी नो बेटर, जैसे कि हम जानते हैं, there plenty of proof that healthy mind and content heart are just important for the prevention of disease and their treatment. जैसे कि हम जानते हैं कि हमारा हेल्दी माइंड और हार्ट जो है वो क्या करता है, इम्पोर्टेंस प्रिवेंशन, वो क्या करता है, बहुत सारे बीमारियों को ठीक करता है। देयरफॉर, इसलिए therefore this concept psychosocial health और स्टेट, Psychosocial health का state mental, emotional, social and spiritual wellbeing deserve better look. Psychosocial health में क्या है कि मेंटली, इमोशनली और सोशली, स्पिरिचुअली वेलबींग डिजर्व होना चाहिए बेटर लुक के लिए। Individual who are deemed to be psychosocially health are not completely devoid of the problems. अब साइकोसोशल हेल्थ में क्या होता है कि कंप्लीटली हम अपने प्रॉब्लम को डिवोट नहीं कर सकते हैं, ख़त्म नहीं कर सकते। Actually it, it is not quantity or quality of problem, a lack, lack thereof which make some sound in this respect. मतलब जो हमारा रिलेशन है मेडिसिन के थ्रू, मेडिसिन से, वो मेडिसिन से हम रिलेशन एक्चुअली क्वालिटी और क्वांटिटी के साथ कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। आगे हम देखते हैं साइको हेल्थ में, इसमें आता है drug, drug of misuse and abuse. Drug का हम मिसयूज और अब्यूज के बारे में जानते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले देखते हैं ड्रग मिसयूज। ड्रग मिसयूज होता क्या है? तो drug misuse is generally refer to person who does not follow the doctor prescription direction. मतलब जो डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन का डायरेक्शन है मेडिसिन लेने का, उसमें क्या होता है, पर्सन जो होता है जो प्रिस्क्राइब किया जाता है मेडिसिन, उसको टाइम पर या उस उतनी डोज नहीं ले पाना, उसी को हम ड्रग मिसयूज कहते हैं। इसमें डोज का टेपर होना या मिस टाइमिंग होना, इसी को हम क्या कहते हैं, ड्रग मिसयूज कहते हैं। There are tapering, tapering dose of doctor prescription. Doctor prescription का जो डोज होगा वो क्या हो जाता है, टेपर होता है। जैसे डॉक्टर ने एक टाइम में एक टैबलेट लिखा है सुबह खाने के लिए, हम दो टैबलेट ले लेते हैं, या सुबह भूल जाते हैं दोपहर में खाते हैं या उसके बाद खाते हैं। There are forget their medicine taken as per prescription, और हम लोग उस मेडिसिन को फॉरगेट हो जाते, भूल जाते हैं, कई बार भूल जाता है मेडिसिन खाना, तो वो भी ड्रग मिसयूज में आता है। इसके क्या साइन है? Sign of drug misuse include, कौन कौन से साइन है उसको हम देखते हैं। तो taking dose at the wrong time, जैसे रॉन्ग टाइम, गलत समय पर मेडिसिन लेना, मिस, मिसिंग डोज या जो डोजिंग टाइम है उसको मिस कर देना, stopping medication sooner the recommended without doctor approval, और दवा को अपने मर्जी से बंद कर देना, चाहे ठीक हो गए हो चाहे नहीं ठीक हो गए हैं, डॉक्टर के बिना सलाह के उसको बंद कर देना। Using medication not prescribe to you, जो मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब नहीं किया गया है वो मेडिसिन ले लेना। Using drug for reason other than its intended purpose, दवा अपने इंटरेस्ट के लिए ले लेना। कॉमनली मिसयूज सब्सटेंस, जो मिसयूज सब्सटेंस है कॉमनली वो देखते हैं। Some of the most commonly misused substance include illegal, illicit drug, tobacco, alcohol, painkillers, sleeping pill, pills, cold remedies, solvent, aerosol, gases and glue. तो ये सारे सब्सटेंस जो हैं लगभग लगभग मिस यूज में हम लोग ले लेते हैं। जैसे कोई इलीगल या इलीगल ड्रग है या टोबैको है या टोबैको प्रोडक्ट है, आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। अल्कोहल है, इसके बारे में पढ़ेंगे। पेन किलर जो दर्द की दवा है उसको अपने इंटरेस्ट पर या डॉक्टर के बिना सलाह पर ले लेते हैं, या डॉक्टर बोलता है एक टाइम दिन में दो बार लेना है, हम चार बार ले लेते हैं, तीन बार ले लेते हैं। स्लीपिंग पिल <coughs> जो सोने के लिए यूज होता है दवा, उसको लेते हैं डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन के, या आपकी बॉडी की क्या ज़रूरत है उसके नीड के जाने बिना हम उसकी डोज को टेपरिंग करते हैं, बढ़ाते हैं, घटाते हैं। कोल्ड रेमेडीज़, जो कोल्ड रेमेडीज़ है, सॉल्वेंट है, एरोसोल्स है, ये सारे कुछ एग्जांपल्स हैं इसके। हम देखते हैं side effect of misuse of drug. जो ड्रग का मिसयूज करते हैं उसका क्या साइड इफेक्ट है। तो misuse of drug is dangerous. जो भी मिसयूज करते हैं ड्रग को वो हमारे लिए, शरीर के लिए हानिकारक होता है। The risk associated with the misusing drug include, कौन सा रिस्क है वो देखते हैं। तो हमारा हेल्थ प्रॉब्लम रिस्क में आ जाता है, एडिक्शन कॉज करता है, जैसे हमारी लत लग जाती है उसको लेने के लिए, एक्सीडेंट होती है, कोई घटना हो जाती है, पुअर एकेडमिक और वर्क परफॉर्मेंस, जो हम काम करते हैं तो मिसयूज डोजिंग की वजह से हम वो काम नहीं कर पाते हैं। Legal trouble, problem, legal problem हो जाती है, यहाँ तक कि डेथ भी हो जाती है।
अब ड्रग ये था ड्रग मिसयूज। अब ड्रग अब्यूज के बारे में जानते हैं। तो ड्रग मिसयूज मेनली ये क्या है, डॉक्टर के डायरेक्ट प्रिस्क्रिप्शन का डायरेक्शन जो है, जैसे जो डोज है उसके हिसाब से न लेकर के अपने हिसाब से उसमें डोज को टेपर कर दिया जाता है या कम कर दिया जाता है, ज़्यादा कर दिया जाता है, भूल जाया जाता है, उसी को ड्रग मिसयूज कहते हैं। अब ड्रग यूज क्या, अब्यूज क्या होता है? तो drug abuse occurs when someone used a drug to get high. जब हम किसी ड्रग को यूज करते, बहुत हाई लेवल पर यूज करते हैं, उसको हम ड्रग अब्यूज कहते हैं। They misuse a drug to achieve feeling relax, relaxation, euphoria, bliss or simply feel better. Euphoria आपका फील बेटर ही होता है। तो दे मिसयूज, जब हम ड्रग का मिसयूज करते हैं तो वो मिसयूज किसमें कन्वर्ट हो जाता है आपका, अब्यूज में कन्वर्ट होता, हो जाता है बाद में। जब हम लंबे टाइम तक ज़्यादा ड्रग लेने लगते हैं अपने रिलैक्सेशन के लिए, अपने आनंद के लिए, अपने खुशी के लिए, तो वो क्या हो जाता है, ड्रग अब्यूज हो जाता है। Abuse puts people at risk for developing addiction to a substance. Abuse क्या है, पीपुल को, people, people at risk. Abuse, जैसे अब्यूज के कंडीशन में जाने पर पीपुल क्या हो जाते हैं, रिस्क हो जाता है, रिस्क हो जाता है, उनके हेल्थ प्रॉब्लम रिस्क हो जाता है। एडिक्शन टू सब्सटेंस, और जो सब्सटेंस होता है उसका एडिक्शन हो जाता है, मतलब आदत पड़ जाती है उसको लेने के लिए। Sign of drug abuse include, क्या सिम्टम है उसको हम देखते हैं। Using drug legal or legal, legal या इलीगल टू गेट हाई। हम ले, लीगली या इलीगली ड्रग को हम बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज करते हैं। यूजिंग ड्रग विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, और जो ड्रग होता है हम बिना पर्चे के यूज करने लगते हैं। Exceeding the recommended dose of drug, और जो ड्रग डोज रिकमेंडेड किया गया, जो बताया गया, उससे ज़्यादा हम लेने लगते हैं। Developing tolerance to the drug, और इसके वजह से ड्रग टॉलरेंस, ड्रग का इफेक्ट भी ख़त्म होने लगता है। Chronic repeated abuse of the drug, chronic और रिपीटेड, जो क्रोनिक या रिपीटेड होता है अब्यूज ऑफ ड्रग होता है।
इसके बाद से इसमें देखते हैं और क्या होता है। तो इसका सिम्टम क्या है? सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर, इसको एस यू डी बोला जाता है। Substance use disorder, symptom of substance use disorder S U D. The symptom of substance use disorder include needing to use the drug regularly, daily or several times a day. जैसे हमें ज़रूरत पड़ने लगती है ड्रग को डेली लेने के लिए, रेगुलर बेसिस पर लेने के लिए, अधिक सेवरल टाइम, अधिक टाइम दिन में कई बार लेने के लिए लेते हैं। Experiencing intense use of craving for the drug that overrides other thought. हमारी सोच भी बदलने लगती है। Eventually needing more of the drug to achieve the same effect. बहुत सारे ड्रग का इफेक्ट सेम होने लगता है तब भी हम लेना है। Using more of the drug over a long period than intended, जितना बताया गया उससे ज़्यादा टाइम तक हम लेने लगते हैं ड्रग को। Prioritizing access to supply of drug, जो ड्रग हम प्रायोरिटी बेस पर मतलब प्राथमिकता देने लगते हैं उसको। Spending money on the drug even if it means stealing or mismanaging money, हम ज़्यादा मात्रा में पैसे खर्च करने लगते हैं, हमारा इकोनॉमिक सिस्टम भी डिस्टर्ब हो जाता है। Neglecting obligation including work and school responsibility, reducing social or recreation activity because drug use, हम सोशल एक्टिविटी भी खोने लगते हैं। Continuing to use drug even if it is causing problem in our life या cause your physical or psychological harms. और कंटिन्यूअस हमारे ये जो हमारे शरीर को, हमारी लाइफ को या हमारे हेल्थ को या सोशल समाज को नुकसान पहुंचाने लगता है। Engaging in the risk behaviour to obtain drug, drug लेने से हमारा रिस्क बिहेवियर, बिहेवियर जो है, आदत जो है ख़राब होने लगती है। Engaging in risk activity when under the influence of drug, drug के वजह से हमारी एक्टिविटी रिस्की हो जाती है। Spending a lot of lot of time using the drug or recovering from the effect of the drug. Spending a life a lot of time, बहुत ज़्यादा टाइम हम उस ड्रग के लिए देने लगते हैं, उस ड्रग से इफ़ेक्ट होता है, हमारा टाइम मैनेजमेंट भी ख़राब होता है। Unsuccessfully stopping use of drug, और, और हम लोग अनसक्सेसफुल हो जाते हैं उस ड्रग को बंद करने के लिए, असफल रहते हैं। Experiencing withdrawing system after stopping drug use, और कई बार जब हम विड्रॉल करते हैं, मिसयूज ड्रग को बंद करते हैं, तो उसका विड्रॉल सिम्टम हमें शो करने लगता है, बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है, बीमार होने लगते हैं। इतने symptom of the substance, substance की वजह से क्या क्या सिम्टम। नेक्स्ट हम देखते हैं treatment option for the substance use disorder. क्या ट्रीटमेंट होना चाहिए? तो there is no cure for S U D, but there are many treatment option available. इससे ठीक नहीं हुआ जाता है, लेकिन बहुत सारे ऑप्शन हैं, उसका यूज किया जाता है। People with S U D, substance use disorder, experience most success when using combination of different treatment. अगर हम कॉम्बिनेशन डिफरेंट ट्रीटमेंट का लेते हैं तो उसमें भी सक्सेस मिल जाता है, सिम्टम विड्रॉल होता है। ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट ऑप्शन इंक्लूड, कौन कौन से ट्रीटमेंट है? तो मेडिकली सुपरवाइज्ड डेक्टो, डिटॉक्सिफिकेशन। मेडिकली हम कोई डिटॉक्सिफिकेशन उसका करते हैं सुप-, सुपरविजन में। इंडिविजुअल काउंसलिंग, किसी को मेंटली काउंसलिंग किया जाता है, उसके दिमाग को, दिमाग पर हावी हु-, हुआ जाता है, या काउंसलिंग उसके बातों में मोटिवेट किया जाता है, कुल मिला जुला के उसे बोला मोटिवेशन किया जाता है पेशेंट को। फैमिली थेरेपी, परिवार मिल करके इसको थेरेपी करते हैं या सलाह देते हैं या उसके बारे में बताते हैं। Groups are peer counselling, group के थ्रू काउंसलिंग होता है। Behaviour therapy to help with craving, identify drug use trigger, find better coping mechanism and reduce the risk of relapse.
जो हमारी आदत बिहेवियरल थेरेपी, उसमें हम उसको डील करके उसको चेंज किया जाता है। Self help group and twelve step program, बहुत सारे प्रोग्राम चलते हैं, बहुत सारे एनजीओ चलते हैं जिसके थ्रू हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। कुल मिला जुला के अब्यूज ड्रग का हम ट्रीटमेंट सबसे ज़्यादा इफेक्टिव आपका जो होता है वो काउंसलिंग के थ्रू होता है। अगर पेशेंट काउंसिल हो जाए, उसे पता चल जाए या उसके दिल को लगे कि ये चीज़ें गलत है तो उसे सुधार सकते हैं। आगे देखते हैं हम the different between drug abuse and misuse. Drug abuse और मिसयूज में क्या डिफरेंट है उसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले उसके फीचर, मतलब उसमें क्या-क्या कंटेंट है और ड्रग अब्यूज क्या होता है, ड्रग मिसयूज क्या होता है, दोनों में अंतर आप देख लीजिए। तो डेफिनेशन है, सबसे पहले डेफिनेशन है, तो डेफिनेशन में क्या होता है, drug abuse refer to the inappropriate, excessive and persistent use of drug for non therapeutic purpose. हम नॉन थेरापेटिक पर्पज के लिए ड्रग का जो है एक्सेसिव यूज करते हैं या फॉरगेट हो जाता है, उस वो रेफर करता है आपको drug abuse, sorry drug abuse मतलब जो एक्सेस अमाउंट में हम ड्रग को लेने लगते हैं उसका नॉन थेरापेटिक पर्पस के लिए, अपने आनंद के लिए लेने लगते हैं अधिक मात्रा में, उसको हम ड्रग अब्यूज कहते हैं। और ड्रग मिसयूज क्या है? तो drug misuse means taking drug other than C N S active drug in the wrong indication in the wrong doses for the duration other than, मतलब जो भी हम ड्रग लेते हैं उसके डोज को टेपर कर देते हैं, भूल जाते हैं या गलत टाइम पर लेते हैं या डॉक्टर के सलाह के बिना ही बंद कर देते हैं, उसको ड्रग मिसयूज कहते हैं। रीजंस क्या होते हैं? To to relieve anxiety, tension, depression, for fun, amusement, recreation and excitement, as well as to obtain psychotropic such as sedative, euphoric and anxiolytic effect. <clears throat> Reason क्या है? जैसे हम अपने आनंद के लिए लेने लगते हैं, किसी टेंशन के लिए ले-, लेने लगते हैं, किसी डिप्रेशन के लिए लेने लगते हैं, ये दवा कंटिन्यू लंबे टाइम तक यूज करने लगते हैं। ड्रग मिसयूज में क्या है? Self medication, ignorance, inappropriate health education and incidental causes. हमारा सेल्फ मेडिकेशन, खुद के डॉक्टर बन जाते हैं। इग्नोरेंस, इग्नोर करने लगते हैं चीज़ों को, दवा को, या इन अप्रोप्रिएट हेल्थ एजुकेशन या हेल्थ एजुकेशन के बारे में आपको पूरी तरह से नॉलेज ना हो, या दवा के बारे में पूरी तरह से नॉलेज ना हो, एक्सीडेंटल <clears throat> कॉज या गलती हो जाती है। क्लास ऑफ ड्रग, कौन से ड्रग होते हैं, कौन से क्लास के ड्रग होते हैं, तो narcotic, C N S stimulant and psychic stimulant, ये ड्रग अब्यूज में आते हैं। ये मैक्सिमम ड्रग जो होते हैं वो ड्रग अब्यूज के काज करते हैं। और मिसयूज में क्या है, any class of drug expected C N C N S active drug. C N S active drug के अलावा जितने ड्रग होते हैं वो ड्रग मिसयूज में आते हैं। टेकिंग पैटर्न क्या होता है, रिपीटेटिव, मतलब बार बार लेने लगते हैं इसका टेकिंग पैटर्न में। इसमें नॉन रिपीटेटिव मतलब इसमें बार बार नहीं लेते हैं, वही जो मैंने बताया बार बार एक ही चीज़ बोल रहा हूँ कि भूल जाते हैं या अपने कोई इंसिडेंट हो जाता है, कोई घटना हो जाती है या कोई अदर प्रॉब्लम होती है। इंसिडेंट्स तो इसमें डिलीवरी आकर्ष होते हैं, इसमें अनइंटेंशनली आकर, मतलब इसमें अब्यूज़ में क्या है, हम दिलों जानबूझ के करते हैं, और इसमें क्या है कोई इंटेंशन नहीं रहता है बहुत ज़्यादा ड्रग मिस यूज करने का। Purpose of use, non therapeutic purpose, इसका पर्पज़ क्या है, नॉन थेरापेटिक पर्पज़ के लिए हम लेते हैं, अपने आनंद के लिए लेते हैं। इसमें क्या है, थेरापेटिक पर्पज़ के लिए लेते हैं, लेकिन गलती हो जाती है। इफेक्ट क्या फ़र्क पड़ता है, lead to addiction, drug abuse में क्या होने लगता है, एडिक्शन, हम आदी होने लगते हैं। हैबिचुएशन मतलब हम <clears throat> हमारी आदत हो जाती है। ड्रग डिपेंडेंसी, ड्रग के बिना, उस ड्रग के बिना हम जी नहीं सकते हैं, डिपेंडेंसी हो जाती है। नॉट लीड, ये सब एडिक्शन नहीं होता है, हैबिचुएशन नहीं होता है, ड्रग डिपेंडेंसी नहीं होता है, इसमें इफेक्ट ऐसा नहीं होता है। रिस्क क्या है, more dangerous, less dangerous. Abuse drug लेने से आपकी बॉडी हेल्थ या ऑर्गन्स फेल्योर हो जाते हैं। इसमें क्या है, इसमें भी होते हैं लेकिन कम रिस्क होता है, क्योंकि इसमें हैबिचुअल नहीं होता है आदमी। ड्रग अब्यूज में हैबिचुअल होता है, इस वजह से प्रॉब्लम ज़्यादा। मैनेजमेंट कैसे करते हैं, time taken to manage, easy to manage. तो ड्रग अब्यूज के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उस किसी इंसान को समझाने के लिए या उसको छुड़वाने के लिए ड्रग एडिक्शन को। लेकिन ड्रग मिसयूज जो होता है इजीली आप समझा दीजिए तो आदमी को समझ में आ जाता है।
देखते हैं psychotropic ड्रग क्या होता है। psychotropic सब्सटेंस, उसके बारे में हमको पढ़ना है, ये आपके टॉपिक में है। तो psychotropic medication are use to treat mental health disorder. Psychotropic drug क्या है? वो मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर मतलब जो दिमागी रूप से प्रॉब्लम क्रिएट होता है, ये दिमागी रूप से दिमाग उन <clears throat> सही नहीं रहता है, तो ऐस इसमें हम psychotropic ड्रग यूज करते हैं। तो a psychotropic is affected behaviour, mood, thought and perception. Psychotropic जो होता है, ड्रग जो होता है, वो हमारे बिहेवियर या मूड या थॉट या परसेप्शन जो कॉज होता है उसको इफेक्ट करता है। A lot of different drug including perception, prescription, prescription drug and commonly misuse drugs. इसमें क्या है, lot of different drug, इसमें बहुत सारे अलग-अलग ड्रग होते हैं जिसमें प्रिस्क्रिप्शन वाले ड्रग होते हैं या कॉमनली जो मिसयूज ड्रग होते हैं होते हैं। They work by adjusting level of brain chemicals, neurotransmitter like dopamine, gamma amino butyric acid G A B A, norepinephrine and serotonin. अब इस psychotropic जो होता है वो क्या करता है, तो ब्रेन के जो केमिकल्स होते हैं उस पर वर्क करते हैं। जैसे न्यूरोट्रांसमीटर, लाइक न्यूरोट्रांसमीटर में क्या क्या आपके आते हैं, डोपामाइन आते हैं, जी ए बी ए आते हैं, नॉर एपिनेफ्रिन आता है, सेरोटोनिन आते हैं, इस पर वर्क करते हैं। इसमें क्या होता है, इनके, इनके वजह से ही मेंटल डिसऑर्डर होता है, तो उसी को ठीक करने के लिए psychotropic का यूज किया जाता है। There are five major class of legal psychotropic medication. अब psychotropic मेडिकेशन का मेजर फाइव क्लास में इसको बांटा गया है। एंटी एंजाइटी एजेंट पहला क्लास है, एंटी डिप्रेसेंट दूसरा क्लास है, एंटी साइकोटिक तीसरा क्लास है, मूड स्टेबलाइजर, स्टेबलाइजर फोर्थ है एंड स्टिमुलेंट पांच। ये मेजर पांच कैटेगरी है psychotropic ड्रग के। इस, इसी कैटेगरी में psychotropic ड्रग, ड्रग को पांच कैटेगरी में डिवाइड किया गया है इनके एक्शन के वजह से। <clears throat> The medication your doctor prescription depend on the many factor like your age, other health condition you may have, other medication you are using and your past medication history. तो जो इसका मेडिकेशन होता है, जो इसकी दवा का थेरेपी होता है, ट्रीटमेंट लाइन होता है, वो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है किस बेसिस पर, बहुत सारे फैक्टर इनका फैक्टर होते हैं, जैसे उनके एज के बेसिस पर, उनके हेल्थ कंडीशन क्या है उसके बेसिस पर, या उसकी मेडिसिन लेने के क्या तरीके हैं उसके, या पास्ट उसके बीते हुए बीमारियों के बारे में जानने के बाद इसकी ट्रीटमेंट किया जाता है। Not all medication work right away, some take time. Be patient and talk to your doctor if your symptom are getting worse. <clears throat> सभी मेडिसिन क्या होते हैं, सही नहीं होते हैं कुछ टाइम। तो पेशेंट को क्या, पेशेंट क्या हो, होना चाहिए, पेशेंट को क्या करना चाहिए? डॉक्टर अगर कोई गलत इफ़ेक्ट आता है बॉडी में या मेडिसिन के प्रति हमें जैसे जो इफ़ेक्ट आना चाहिए वो नहीं आता है, तो तुरंत डॉक्टर से कंसर्न करना चाहिए। psychotropic ड्रग। अब देखते हैं नारकोटिक ड्रग क्या होता है। तो नारकोटिक ड्रग क्या है? Narcotic drugs that produce analgesia. Narcotic drug जो होता है वो आपको एनाल्जेसिया प्रोड्यूस करता है। एनाल्जेसिया का मतलब पेन रिलीफ, आपके दर्द को आराम करता है, उसको नारकोटिक एनाल्जेसिया इफेक्ट करता है, यानी कि आपके पेन को कम करता है। या narcosis, state of stupor और स्लीप। नेक्रोसिस मतलब आपको स्लीप मोड में ले जाता है। Addiction, physically dependence on the drug, और ड्रग को फिज मतलब फिजिकली आप उस पर डिपेंडेंट होते हैं, उसके बिना आपको अच्छा ही नहीं लगता है, उसको लेने लगते हैं। In some people narcotics are also produce euphoria. कुछ लोगों में नारकोटिक जो होता है वो आनंद का काम करता है, यानी कि feeling of a great election, relaxation है, ग्रेट रिलैक्सेशन, यहाँ R E L X relaxation. तो सम पीपल, कुछ, कुछ लोगों में नारकोटिक क्या करता है, यूफोरिया का काम करता है, यानी कि फीलिंग बेटर, बहुत आनंद आता है उसको लेने से। The main therapeutic use of narcotic is for pain relief, hence they are often called narcotic analgesic. जो दवा हम पेन को रिलीफ करने के लिए, पेन को कम करने के लिए लेते हैं, उसको नारकोटिक एनाल्जेसिया बोलते हैं या एनाल्जेसिक बोलते हैं। The narcotics are opiate. Narcotic जो होते हैं ओपियाइड होते हैं, ओपिएट होते हैं, compound found in the derived from opium, यानी कि वो ओपियम से मिलते हैं। ओपियम क्या होता है? Opium is often dried Milking juice of seed pods of opium poppy. Opium poppy जो प्लांट होता है उसके सीड्स के मिल्की जूस होते हैं, उसी को ओपियम बोलते हैं। पपावर सोलिनी सोलनीफेरियम इसका प्लांट का बायोलॉजिकल नेम है, फैमिली है ओपियम पॉपी के, Papaver somniferum. Of the 20 or more alkaloid found in the opium, the most important of the morphine, which is primarily responsible for the opium narcotic property. अब इसमें जो ओपियम प्लांट होता है, ओपियम पॉपी जो प्लांट होता है, उसमें 20 एल्कोलाइड्स यानी एल्कोलाइड केमिकल्स पाए जाते हैं, एल्कोलाइड्स केमिकल्स पाए जाते हैं। ये आप कोग्नोसी में पढ़ेंगे इसको या पढ़ लिए होंगे, पाए जाते हैं। तो the most important is morphine, जिसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका मॉर्फिन है, which primary responsible for the opium narcotic property. Morphine जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है नारकोटिक प्रॉपर्टी के लिए। Drug with action similar to morphine that produce synthetically will known as opioid. जो सिंथेटिकली हम मॉर्फिन की तरह जो ड्रग यूज करते हैं उसको ओपियाइड बोलते हैं। The term opiate, opioid and narcotic use interchangeable. In the most countries the production, trade and use of narcotic limited because their addictive properties determinant effect and incidence of narcotic drug abuse. जो ओपियाइड होता है, ओपियाइड के प्रोडक्शन के लिए बहुत सारे कंट्री में इसमें ला लगे हैं, नारकोटिक ला है, ओपियाइड ला है, जिसके वजह से हम लिमिटेड इसका प्रोडक्शन करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, क्योंकि ये ड्रग अब्यूज का काम करता है। ये थे नारकोटिक ड्रग्स। तो ए डी फॉर्म फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस था, नारकोटिक तक आपका कवर हो गया है प्रिवेंटिव हेल्थ केयर में। और इसके बाद का जो टॉपिक बच रहा है वो नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं देता हूँ। तो जुड़े रहिए super pharmacy के साथ, और super pharmacy के साथ जुड़ने के लिए thank you very much. अगले लेक्चर के लिए super pharmacy चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए। अगले लेक्चर्स में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।